बिहार कैमोर से पिंटू तिवारी पत्रकार की रिपोर्ट कैमोर में बिहार बंग के अलान को लेकर सड़क पर उत्रे दियम और इसकी शांती व्यवस्था कायम रखने के लिए चप्पे चप्पे पर लगाई गए मजिस्ट्रेट और तुरिस के जवान कैमोर से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां बिहार बंग के अलान को लेकर कैमोर डीम और इसकी सड़क पर उतर गए हैं इतना ही नहीं जिले में शांती व्यवस्था बनाए रखने को लेकर सभी मुख्य प्रतिश्थानों पर पुलिस एवं मजिस्ट्रेट की तेनाती की बई है कैमोर डीम एवं एस्पीके ने तृत्व में जिले में चप्पी चप्पी पर पुलिस एवं मजिस्ट्रेट की तेनाती की बई है वही जिलादिकारी नवदीक शुकला एवं पुछ अधीक शक राकेश कुमार पूरे दिन जिले के विब्निन प्रतिषध्थानों पर जाकर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेते रहे। इसका प्रतिपल रहा कि पूरे दिन जिले में शांती व्यवस्था कायम रही। बता दे कि इसके ठीक एक दिन पहले परोसी जिले रोहतास में अगनिपत को लेकर काफी बवाल मचा था जिसके बाद शनिवार को अगनिपत एवं अन्यदलों के द्वारा बिहार बंद का एलान किया गया था जिसे लेकर कैमोर में सुरक्षा व्यवस्था के कड़े इंतजाम किये गए थे जिलादिकारी नवदीक शुकला व एस्पी राकेश कुमार के नेत्रित्व में दुर्गावती में चप्पे चप्पे पर मजिस्ट्रेट और पुलिस की तेनाती की गई थी ताकि हर हाल में शांती व्यवस्था कायम रखा जा सके हालां कि बिहार बंदी का अस सामान्य रूप से खुले रहे बताते चले की सडकों पर आम दिन की तरह लोगों की बीर भार देखी गई लोग खरीदारी करते देखे इस संबंद में जिलादिकारी नवदीक शुकला ने जानकारी देते हुए बताया कि जिले में सभी जो महत्वपूर्ण स्थल है उन सभ सब्सक्राइब करते हैं जितने भी हमारे महत्वपूर्ण प्रतिष्ठा नहीं चाहें रेल्वे स्टेशन हो या महत्वपूर्ण जो बजार हैं बस्टैन है सभी जगह पर पत्रिक बन देखे लिए